Hello children, welcome to CBSE online audio video lessons. Myself Suman Gupta, your Hindi teacher from Seth Vidya Mandir English High School, CBSE Vasai. Children, today we will learn new lesson from Hindi grammar, lesson number 12, lesson name अविकारी शब्द। बच्चों, अविकारी शब्द वे शब्द होते हैं जिन शब्दों में वचन, लिंग और काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता। जैसे बच्चा धीरे धीरे चलता है, बच्चे धीरे धीरे चलते हैं, बच्ची धीरे धीरे चलती है, बच्चा धीरे धीरे चलता था। यहाँ पर अगर हम ध्यान देंगे तो धीरे धीरे जो शब्द है उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं आया वचन, लिंग और काल के कारण। तो यहाँ धीरे धीरे क्या है, अविकारी शब्द। इस तरह से और भी शब्द होते हैं अविकारी, जैसे ऊपर, बाहर, कल, जल्दी, अचानक, थोड़ी, ज़्यादा, कम इत्यादि। बच्चों, अविकारी शब्द के चार प्रकार होते हैं: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। बच्चों, अविकारी शब्द का जो पहला भेद है वो है क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण अर्थात क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द, जिन्हें हम एडवर्ब भी कहते हैं। कौन कौन सी विशेषता बताते हैं ये? ये बताते हैं क्रिया के होने का स्थान, क्रिया कहाँ हो रही है, काल यानी कि क्रिया किस समय हो रही है, रीति यानी कि ढंग, क्रिया कैसे हो रही है, और परिमाण यानी कि मात्रा, क्रिया कितनी हुई। इस प्रकार जो शब्द क्रिया के स्थान, काल, रीति तथा परिमाण संबंधी विशेषताएं बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं: स्थानवाचक, कालवाचक, रीतिवाचक तथा परिमाणवाचक। जैसा कि परिभाषा में बताया गया है, स्थान यानी कि क्रिया के होने का स्थान जो बताते हैं, कालवाचक यानी कि क्रिया के होने का समय जो शब्द बताएं, रीतिवाचक यानी कि क्रिया के होने की रीति या ढंग जो बताए, और परिमाणवाचक यानी कि क्रिया के होने की मात्रा जो बताए। इस प्रकार क्रिया विशेषण के चार भेद होते हैं। बच्चों, क्रिया विशेषण का पहला भेद स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक का अर्थ होता है स्थान या जगह की सूचना। यहाँ देखिए बच्चों, उदाहरण दिए गए हैं। बच्चे बाहर खेल रहे हैं, सारा सामान अंदर रख देता हूँ। यहाँ पर बाहर और अंदर शब्द जो है स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। इसका पता लगाने के लिए क्रिया के साथ कहाँ या किधर जैसे प्रश्नवाचक शब्दों का प्रयोग करके हम जान सकते हैं। जैसे कहाँ खेल रहे हैं? बाहर। किधर रख देता हूँ? अंदर। तो हमको उत्तर मिल गया। तो ये शब्द स्थानवाचक क्रिया विशेषण शब्द है। इसके और उदाहरण बच्चों, ऊपर, नीचे, अंदर, बाहर, इधर, उधर, दूर, पास, दाएं, बाएं, आगे, पीछे इत्यादि। इस प्रकार जिन शब्दों से क्रिया के होने का क्रिया के होने के स्थान का बोध हो, उन्हें स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। बच्चों, क्रिया विशेषण का जो अगला भेद है वो है कालवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक का अर्थ होता है काल या समय की सूचना। उदाहरण देखते हैं। चलो कल बात करेंगे, मैं अवनी से आज मिलूंगी। यहाँ पर कल और आज शब्द क्रिया के होने का समय बता रहे हैं। ये कालवाचक क्रिया विशेषण है। इनकी पहचान के लिए क्रिया के साथ कब लगाकर प्रश्न करना चाहिए। कब बात करेंगे? कल। कब मिलूंगी? आज। तो हमको इस तरह से क्रिया विशेषण शब्द मिल जाता है। इस प्रकार जिन शब्दों से कार्य के होने के समय का पता चले उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। इसके अन्य उदाहरण बच्चों, कल, परसों, आज, अभी, सदा, जब, तब, हमेशा, रोज इत्यादि। बच्चों, अगला भेद है क्रिया विशेषण का रीतिवाचक क्रिया विशेषण, जिसका अर्थ होता है ढंग या तरीके की सूचना। ये शब्द क्रिया के होने का ढंग या रीति बताते हैं, अर्थात क्रिया कैसे की जा रही है या कैसे हो रही है। उदाहरण देखते हैं बच्चों। मेरी बात ध्यान से सुनो, बच्चों चुपचाप बैठो। यहाँ पर ध्यान से एवं चुपचाप शब्द रीतिवाचक क्रिया विशेषण शब्द हैं, जो क्रिया के होने की रीति या ढंग बता रहे हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषण जानने के लिए क्रिया के साथ कैसे प्रश्नवाचक शब्द का प्रयोग करना चाहिए। जैसे कैसे सुनो, ध्यान से, कैसे बैठो, चुपचाप। इस प्रकार ध्यान से और चुपचाप रीतिवाचक क्रिया विशेषण शब्द हैं। तो जिन शब्दों से क्रिया के होने की रीति या ढंग का पता चलता है उन्हें रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। इसके अन्य उदाहरण जैसे धीरे धीरे, तेज, शांतिपूर्वक, ध्यान से, रोते रोते, दौड़कर, अच्छा, अचानक, जल्दी इत्यादि। बच्चों, क्रिया विशेषण का चौथा और आखिरी भेद है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। उदाहरण से समझते हैं। खीर बन गई है, मुझे थोड़ी खाने दो। ज़्यादा बोलना बुरी आदत है। तो यहाँ पर थोड़ी और ज़्यादा शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्द हैं। ये क्रिया की मात्रा या मापतौल बता रहे हैं। बच्चों, इसकी पहचान के लिए क्रिया के साथ कितना शब्द लगाकर प्रश्न करना चाहिए। जैसे कितना खाने दो? थोड़ी। कितना बोलना? ज़्यादा। इस प्रकार हमें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का पता चलता है। तो हम कह सकते हैं जिन शब्दों से क्रिया की मात्रा या मापतौल का बोध होता है या ज्ञान होता है उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। इसके अन्य उदाहरण हैं थोड़ी, आधा, ज़्यादा, कम, काफ़ी, लगभग, खूब, बहुत, अधिक, बिल्कुल, इतना, उतना इत्यादि। तो बच्चों, आज हमने जाना अविकारी शब्द क्या होते हैं, क्रिया विशेषण किसे कहते हैं, क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं, इनके बारे में पढ़ा। तो आप भी पाठ को पढ़ेंगे, समझेंगे और इसका अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।